Hello students, myself Bharat Dadhich, zoology faculty, CLC के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। आज आपका पहला एमटीएस जिसका सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। आप देखिए, मुझे उम्मीद है काफ़ी आपने अच्छा भी किया होगा और ये एनसीईआरटी Best पेपर है। इन पेपरों को आप सही तरीके से सिस्टमेटिक मैनर, चाहे कोई सब्जेक्ट का हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ZOOLOGY, बॉटनी, आप सही तरीके से एक एक प्रश्न को ढंग से करें। और इसमें कोई मिस्टेक होती है तो वीडियो को आप बार बार देख के उसका सॉल्यूशन सही तरीके से समझें और और भी दिक्कत हो तो आप पे प्रॉब्लम काउंटर पे आके एक एक चीज़ को क्लियर करने की कोशिश करें। और मुझे काफ़ी उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छा पेपर लगेगा। और अब अपन सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, यहाँ पूछा गया match the column first and second. अब जो इसमें पहला जो पॉइंट दिया गया है, आपको मालूम है यहाँ ऑर्गन सिस्टम नाम आ गया। अब ऑर्गन सिस्टम आया है तो इसका मतलब आ रहा है organ level, organ system, tissue level, cell aggregation. सबसे पहले आपको ये मालूम चला कि बेटा ये बेसिक कॉन्सेप्ट है एनिमल किंगडम का और इसमें से एक प्रश्न पक्का बनता ही है और मुझे उम्मीद है कि ये डेफिनेट आपका सही गया होगा। सेल एग्रीगेशन का रिलेशन होता है पोरीफेरा से, जो कि आप जानते ही हैं। उसके बाद में आप देखते हैं टिश्यू लेवल आ जाता है सिलेंट्रेटा से, ऑर्गन लेवल आता है प्लेटिहेल्मिन्थीस, और ऑर्गन सिस्टम देखा तो एस्केलमिन्थीस से चला जाता है। और यहाँ पर एग्जाम्पल दिए हुए हैं, उन एग्जाम्पलों के आधार पे आपने सही तरीके से इसको सही किया है। देखिए फर्स्ट क्या है यहाँ, और ऐसे प्रश्नों को कभी भी इस प्रकार से मैच नहीं करवाना चाहिए कि ऑर्गन लेवल आ गया तो आप इसको देखो इस प्रकार से करवा दें। इससे क्या होता है, कई बार गलतियाँ हो जाती है। आपको मालूम होना चाहिए, यहीं पर सामने लिख लेना चाहिए अपने को। देखो ऑर्गन लेवल में क्या आया, फैसियोला, आप अच्छी तरह जानते हैं प्लेटिहेल्मिन्थीस का एग्जाम्पल है, तो फर्स्ट में क्यों आ रहा है। सेल एग्रीगेशन में आता है आपके पोरीफेरा, जिसमें you Spongia, इसको अपन आर मानते हैं। फिर टिश्यू लेवल पे आ गया तो टिश्यू लेवल में फाइसेलिया, ये सिलेंट्रेटा का हो गया तो इसमें हो गया एस। और फिर ऑर्गन सिस्टम आपके पास एक ही बचा है, तो यहाँ फेरिटोमा मतलब केचुआ, तो अर्थ फॉर्म से तो पी। तो देखिए यहाँ पर क्यू आर एस पी किस में है, देखो क्यू, ये दो ऑप्शन तो वैसे ही रॉन्ग हो गए। अब यहाँ क्यू और फिर आ रहा है इसमें, इस कारण से हो गया, तो इसका मतलब ये आंसर चला गया। क्या इस पहले में आपके पास फोर्थ आंसर चला जाता है। भाई अंग स्तर पूछा या कोशिकीय संगठन या उत्तक या अंग तंत्र स्तर, तो आप अच्छी तरह जानते हैं, आप मैच करवाते हैं। तो जैसे मान लो मैंने कहा कि आपको ऐसे मैच नहीं करवाना है, आप बिल्कुल यहाँ पर लिखें, तो ये हिंदी और इंग्लिश तो कोई इतना चेंज नहीं है बेटा, समझ में आ गया होगा। इसमें फोर्थ आंसर चला जाता है। बहुत ईजी था, इससे प्रश्न बनता ही है, थोड़ा आप ध्यान रहे। उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहाँ से पूछा गया निम्न में से कौन सा जंतु उनके टैक्सोन तथा उनके एक लक्षण के साथ सही मैच कर रहा है। ये भी एक दोनों का ही है, उसी टाइप का है। अब देखिए आप क्या है, यहाँ एनिमल है, यहाँ करेक्टर और यहाँ पर टैक्सोन लिखा हुआ है। भाई एनिमल कॉकरोच है। अब आप अच्छी तरह जानते हो, देखो कॉकरोच इंसेक्टा में आता है, जबकि यहाँ क्या लिखा हुआ है, एरेक्निडा। इसका मतलब ये पहला तो गया रॉन्ग। फिर उसके बाद में क्या आ रहा है, पेट्रामाइजोन। अब देखो पेट्रामाइजोन आप जानते हो साइक्लोस्टोम में आता है, और पेक्टोरल और पेल्विक फिन। यहाँ पर आपको मालूम है अच्छी तरह एनसीईआरटी में साफ स्पष्ट लिखा हुआ है कि यहाँ अगर देखा जाए तो इनके बारे में कुछ नहीं है। और ये देखो साइक्लोस्टोम्स के रूप में जाना जाता है, और क्लासिफिकेशन देखा होगा एनसीईआरटी में टेबल बनी हुई है, तो उसमें एक साइक्लोस्टोम आता है वहाँ डिवीजन के रूप में। तो आप देखते हैं क्लास आगे चल के जाती है तो वहाँ पेट्रामाइजोन या बिगजीन दोनों आते हैं, तो इसका मतलब ये भी यहाँ से गलत हो जाता है। फिर आता है डक बिल्ड प्लेटिपस। अब डक बिल्ड प्लेटिपस जो आ रहा है वो ही पेरस होता है, बिल्कुल सही है, और मैं लिया बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको आंसर लग गया होगा। फिर ये लास्ट वाला एक और देख ले अपन क्या है, यहाँ समुद्री एनिमो, यहाँ पर त्रिस्तरीय, देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ आप जानते हो कि निडेरिया चलो ठीक है, सी एनिमोन ठीक है, लेकिन ये ट्रिप्लोब्लास्टिक आने से आपको मालूम है यहाँ रॉन्ग हो जाता है, इसका मतलब ये भी रॉन्ग हो गया। तो आपके सामने तीन रॉन्ग है, इसने पूछा है करेक्ट स्टेप में सही कौन सा है, तो आंसर कौन सा चला गया, थर्ड चला जाता है। शायद ये भी आप लोगों का अच्छी तरह सही हुआ है। नेक्स्ट देखो, उसके बाद में आता है, अब देखो इस टाइप के जो प्रश्न बनते हैं ये आपके रेस्पिरेटरी से लिया गया है। इसमें पूछा गया कि कौन सा पार्शियल प्रेशर उससे संबंधित जो पार्ट लिया गया है उसको अपने को देखना है कि जैसे कितना किस में चला जाता है। देखो एक मैट्रिक बताता हूँ इसमें आपको, ऐसा जब प्रश्न आए हैं तो उस दौरान ये टेबल बना लेनी चाहिए अपने को, और उसके आधार पे बिल्कुल आंसर सही चले जाते हैं। तो देखो यहाँ अपने को मालूम है, जैसे आप जानते हैं कि जैसे यहाँ पर अपन ने लिया, ये मान लो गैस का नाम हो गया, ये गैसेज हो गए, यहाँ है पार्शियल प्रेशर आ गया। फिर उसके बाद में आपको मालूम है यहाँ पर हम देखो कौन सा एयर सेक के रूप में मान लेते हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपके पास आया एयर सेक के बाद में सेकंड स्टेप में जैसे अपन देखते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, और यहाँ पर आ गया कौन सा ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, और यहाँ पर कौन सा आ गया टिश्यू लेवल आ जाता है। अब आपको मालूम है कि यहाँ हम O2 ले लेते हैं और यहाँ पर अपन CO2 लेते हैं। ध्यान रखना ये टेबल बहुत कीमती है, और लास्ट ईयर आपने देखा होगा इस टाइप का प्रश्न आया था जिसमें ट्रिक से आप आराम से याद कर सकते हो, अगर याद नहीं हुई हो तो। देखो यहाँ पर क्या है, ये पार्शियल प्रेशर इसका अपन ने निकाला, ये आया, यहाँ पर आपने देखा ये आया, फिर यहाँ पर आपको मालूम है एयर सेक में यहाँ, अब देखो यहाँ से 40, फिर यहाँ से ये 40 हुए, फिर यहाँ पर ये 40 और फिर यहाँ पर ये 40। अब देखो कितना ईजी हो गया, आपको याद रह जाएगा यहाँ से 40 40 40 और 40, और यहाँ से क्या हो गया 45 और 45, ये हो गया कितने 95। अब यहाँ से आप मैच करवा सकते हैं। जैसे इसने पूछा कि यहाँ PCO2 in the alveolar. अब एयर सेक में कितना आ रहा है आपको मालूम है यहाँ पर 40, तो इसका मतलब आपके सामने वही मैच ऐसे नहीं करवाना है कि ये आ गया हो। आपको मालूम है यहाँ पर क्या आया, एयर सेक, ये में CO2 में PO2 कितना आ रहा है, यहाँ PCO2 आपके पास ए हो गया। फिर आ रहा है PCO2 in deoxygenated blood, देखो PCO2 in deoxygenated blood कितना आया यहाँ पर, देखो O2, यहाँ पर ना होकर CO2 पूछा गया है तो ये गया 45, और 45 किस में आ रहा है आपके पास, जैसे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में PCO2 कितना आ रहा है आपके पास 45। फिर ये कह रहा है एयर सेक में आपके पास कितना PCO2 आता है, तो देखो एयर सेक मतलब यहाँ पर ये कितना आ रहा है 104, तो इसका मतलब इसका आंसर कितना चला जाएगा डी। और फिर ये कह रहा है डीऑक्सीजनेटेड रक्त में, अब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में आपके पास वापस से यहाँ पर पूछा गया है कितना ऑक्सीजन है, तो आपके पास कितना आया 40, तो इसका मतलब ये फिर से 40 इसमें आपके पास यहाँ से मिल रहा है, इसका मतलब वापस से ए आ रहा है। कहीं आप ये नहीं सोचे कि एक पहले आ चुका है तो दोबारा कैसे आया, देखो मैच करवाओगे आपको ध्यान रखना पड़ेगा, और यही सिली मिस्टेक होती है जो अपने को बिल्कुल ही नहीं करनी होती है। तो इसका मतलब यहाँ से आपके पास ए बी और उसके बाद में पहले देखो ए बी फिर डी और ए, और इसमें ऑप्शन देखो ए बी डी और ए, मतलब सेकेंड ऑप्शन चला जाता है। बहुत ही अच्छा था और आप समझ गए होंगे इस ट्रिक से, आप याद रखना बेटा 40 40 40 और उधर 45 45, उसमें 95 आप ले आएंगे। वैसे 90 90 होने लेकिन यहाँ आपको मालूम है 95 से आपको याद रह जाएगा। ओके नेक्स्ट देखते हैं अपन। उसके बाद देखो यहाँ से पूछा गया है कि which following muscles fibres is incorrect matched with the characteristic. Like देखो पहला यहाँ पर कहा गया कार्डियक मसल्स जो है वो क्या है, तो अन यहाँ nucleated branched and with the intercalated disc, बिल्कुल आपको मालूम है ये सही है क्योंकि यहाँ क्या पूछा गया है इनकरेक्ट। फिर उसके बाद में स्मूथ मसल्स फाइबर्स में क्या है यूनिन्यूक्लिएटेड एंड फिसिफॉर्म, बिल्कुल आपको मालूम है ये भी आपका सही हो गया। फिर वह है रेड स्केलेटल मसल्स, इसमें with more number of the mitochondria and match concentration of the myoglobin, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ देखो white skeletal muscles fibres white less developed of sarcoplasmic reticulum, जबकि इसमें ज़्यादा होता है, इसलिए यही आंसर इसका रॉन्ग हो जाता है। ये भी आपको बिल्कुल थ्योरेटिकल है, ये 100% आपका सही चला गया होगा। फिर देखो नेक्स्ट क्या है, फिर आया यहाँ से आपको मालूम चला, इसे पूछा है during the skeletal muscles contraction, जब आपको मालूम है कि जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तो स्लाइडिंग होती है तो उसमें आपको एक्टिन और मायोसिन देखना पड़ता है, और उसमें एक्टिन स्लाइड करती है और मायोसिन आपको मालूम है फिक्स है। तो इसमें देखो ए बैंड में कोई चेंजेस नहीं होता है, ऐसा कहाँ है आप देखते हैं यहाँ देखो I band में कोई नहीं है, एच जोन यहाँ पर नहीं है, ए, फिर देखो ए बैंड में कोई परिवर्तन नहीं और I band छोटा हो जाता है, तो इसका मतलब no change in the length of A band and I band is the reduced, इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है। ऐसे में टाइम खराब करना नहीं चाहिए, बिल्कुल आपको बिल्कुल पक्का पहले से जो थ्योरेटिकल पोर्शन है उसमें पहले वो देखो आपकी क्या चीज़ ऐसी होती है, वही ऑप्शन आपको पकड़ लेना चाहिए। फिर देखो नेक्स्ट क्या होता है यहाँ से, यहाँ आपने देखा बेटा कि ये स्पेशली कॉकरोच से लिया गया है। इसमें पूछा गया क्या कि an average like female cockroach produced a ootheca is the content B egg and the nymph grow by the mounting about C time to reach the form adult. देखो यहाँ से औसत कॉकरोच मादा में यहाँ ऊथिका की संख्या यहाँ कितनी होती है, एनसीईआरटी की लाइन है, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, बहुत अच्छे से बिल्कुल सही तरीके से NEET बेस्ड बनाया हुआ है। तो देखो इसमें आपको मालूम है यहीं पर ऐसे प्रश्नों को आपको वहीं पर लेना चाहिए था। फिर उसके बाद में देखा कि इसमें प्रत्येक में कितने, तो आपको मालूम है यहाँ से 14 से 16 यहाँ आपके पास अंडे आ जाते हैं। फिर उसके बाद में ये माउंटिंग के लिए ये कितने बार कायांतरण के रूप में लेता है, 13, तो इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर आ गया। ज़्यादा हेडेक करने वाली बात ही नहीं है बेटा, बहुत ईजी है, सिंपल है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से आपके पास आया ये फ्रॉक से लिया गया है। आपने देखा कि इसमें मैच करवाना है कॉलम फर्स्ट का सेकंड से। यहाँ देखो टच, टच का मतलब क्या हो गया, यहाँ सेंसरी पेपिला, इसका मतलब यहाँ आपके पास कौन सा आ गया, थर्ड। फिर उसके बाद में आ रहा है स्मेल, अब स्मेल में नोजल एपिथेलियल ये आ गया। फिर क्रेनियल नर्व आप जानते हैं पेरिफेरल नर्व सिस्टम से रिलेटेड होती है, तो इसका मतलब आपके पास ये आ जाता है। फिर आ रहा है मेडुला ऑब्लोंगेटा, तो यहाँ आपको मालूम है जिसे महारंध्र या फिर मैग्नम रंध्र के नाम से जानते हैं, तो इसका मतलब यहाँ आपके पास टू आ जाता है। इसका मतलब थर्ड, फिर उसके बाद में फर्स्ट, फिर उसके बाद में फोर्थ, और फिर, फिर इसके बाद में सेकंड। इसका मतलब थर्ड और फर्स्ट, फिर उसके बाद में फोर्थ, फिर उसके बाद में, तो इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है। बहुत इजी है। उसके बाद देखो यहां से आपके पास पूछा गया कि correct the sequence of different valve या sphincter of the alimentary canal. आहार नाल में विभिन्न अवरोधनीय कपाट का क्रम क्या होगा। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि यहां से ये स्टोमक वाला पार्ट है। अब यहाँ पर आपको मालूम है कॉर्डिक हो गया, पाइलोरिक हो गया। उसके बाद अगर आप आगे चलते हैं तो पहले आपके पास कॉर्डिक वाला पार्ट देखो, देखो इसमें कॉर्डिक है लेकिन ये पहले एलियो आ गया, पाइलोरिक बाद में, तो इसका मतलब ये रॉन्ग हो गया, ये वैसे ही रॉन्ग है। इसका मतलब आपके पास बचा क्या, कॉर्डिक इंस्पेक्टर, पाइलोरिक इंस्पेक्टर और इलियो वॉल्व। सेकेंड आंसर चला जाता है। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट, अपने को मालूम चल रहा है यहाँ से कि if for some reason the parietal cell of the gut epithelial become partially non-functional, what is uh, likely to happen? यदि किसी कारणवश आमाशय की पैराइटल सेल्स को आंशिक रूप से अक्रियाशील कर दिया जाए तो क्या होगा? आप बेटा एक गॉबलेट सेल के रूप में देखते हैं, ये जो साइड में बनी हुई सेल्स जैसे यहाँ पर, ये एक तरह से कौन सी है, एक पैराइटल सेल होती है। और ये क्या आपको मालूम है एच सी एल का सिक्रेशन करती है। इसके अलावा ये vitamin B twelve intrinsic factor के रूप में काम करती है। तो आपको मालूम है कि इनसे जो एच सी एल निकलता है वो जो इनएक्टिव एंजाइम होते हैं उन एंजाइम्स को क्या करता है, ये एक्टिव एंजाइम में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर क्या होगा, सिंपल सा है बेटा, देखो protein will not be digest by the pepsin, बिल्कुल करेक्ट है।
और बाकी तो आपको लग ही रहा है कि इसमें पीएच यहाँ से अचानक कम हो जाएगा या लाइपेज की कंडीशन है वो प्रभावी नहीं होगी, लेकिन मेन यहाँ संभावना जो है आंशिक रूप से, देखो आंशिक रूप से हुआ है तो इसका मतलब ये पीएच तो बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पर पेप्सिन द्वारा प्रोटीन का पाचन नहीं होगा। और फिर डाइजेशन से रिलेटेड है तो आपको मालूम है, मैकेनिज्म आपको मालूम होनी चाहिए। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से आपके पास आता है कॉलम फर्स्ट और सेकंड को मैच करवाना है। देखो बेटा क्या होता है, ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको मालूम होना चाहिए कि जैसे मान लो अपन ने देखा बेटा कि एक अपन ने टीवी लिया और टीवी का मान कितना होता है 500 ml। फिर उसके बाद में आप देखते हैं इसको बोला अपन ने I R V, फिर इसका आपको मालूम है 3000 के आसपास होता है। फिर हुआ ये कौन सा ई आर वी, फिर इसका मान हो गया आपके पास कितना, यहाँ से 1000 से 1100 के आसपास। और उसके बाद फिर बचा हुआ पार्ट आता है आर वी, जिसको अपन 1200 मानते हैं। इन्होंने डायरेक्ट रिएक्ट करके पूछ लिया। तो यहाँ आपको मालूम है, जैसे मान लो इसमें पूछा गया कि जब, और देखो फिर कैपेसिटी क्या होगी, जब इसको और इसको मैच करवा देंगे तो ये कौन सा हो गया आईसी, जब इसको और इसको करवा देंगे तो ये हो गया ईसी, और जब यहाँ तक की स्टेप आ जाए तो वो हो गया कौन सा वीसी, और फिर लास्ट में सबका आ जाए तो वो TLC के नाम से जानी जाती है। अब देखो क्या होता है, अगर मान लो वो कह रहा है और आरवी और इसको जोड़ दिया जाए तो वो क्या कहलाता है, इन दोनों को इस रूप में ले ले तो एफआरसी के रूप में जाना जाता है। अब एफआरसी है, एफआरसी को जोड़ दिया मतलब आरवी प्लस ईआरवी, फिर यहाँ से टीवी को जोड़ दिया और फिर आईआरवी को जोड़ दिया। इसका मतलब टोटल लंग्स कैपेसिटी की स्टेप यहाँ आपको नजर आ रही है। और TLC किसमें आ रहा है कि यहाँ पर आपको मालूम चला कि टोटल लंग्स कैपेसिटी मतलब ए में आपके पास सेकंड ऑप्शन आ जाता है। अब देखो यहाँ पर ये सेकंड आ गया फर्स्ट, फिर कह रहा है TLC माइनस आरवी। अब जैसे मान लो यहां से किसको निकाल दिया इसने, आरवी को निकाल दिया, टोटल लंग्स कैपेसिटी में आरवी को निकाल दिया गया। अब टोटल लंग्स कैपेसिटी में आपको मालूम है भाई इसको निकाला है तो आपके पास क्या बच गया, वीसी के रूप बच जाता है, तो इसका मतलब आपके पास फोर्थ आ जाता है। फिर आपको मालूम चला यहाँ से कौन सा हो गया, इसमें आपके पास सेकंड आ गया है बेटा, इसमें आपके पास फोर्थ आ गया है। फिर ये कह रहा है T plus TV plus E R V, मतलब TV plus E R V plus I R V, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया भाई वीसी ही है, लेकिन यहाँ इसका मतलब भी तो वीसी निकल रहा है, तो इसका मतलब ये यहाँ पर T L C minus R V हो गया, तो इसका मतलब यहाँ पर आपके पास से फर्स्ट आ रहा है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपके पास क्या आया, वी सी माइनस आई सी। अब देखो वी सी था ये, उसमें से क्या कम कर दिया इसने, आई सी को कम कर दिया। अब आई सी आपको मालूम है यहाँ तक की स्टेप आ रही है, तो यहाँ पर प्लस टीवी को ऐड कर दिया, तो इसका मतलब यहाँ पर भी अपने को मालूम चल रहा है। तो यहाँ देखो क्या क्या हो गया यहाँ पर, फर्स्ट आपके पास कौन सा हो गया, यहाँ ये वाले स्ट्रक्चर के रूप में आपने देखा कि यहाँ टोटल लंग्स कैपेसिटी है, तो इसका मतलब यहाँ आपके पास आ जाता है, यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आ जाता है। फिर यहाँ T L C minus R V, तो इसका मतलब ये कौन सा हो गया यहाँ पर वी सी, और वी सी आ रहा है कितने पे, फोर्थ पे। फिर कह रहा है ये टी वी प्लस, मतलब टी वी प्लस दूसरा E R V plus I R B, तो इसका मतलब यहाँ पर ये वी सी हुआ, और वी सी का मतलब हो गया आपके पास कौन सा, यहाँ पर वही फर्स्ट कि T L C minus R V का स्ट्रक्चर आपके पास बना हुआ है, तो यहाँ आ गया आपके पास फर्स्ट। अब देखो यहाँ आप खुद देखो कि यहाँ पर अब आपके पास क्या बचा, वी सी माइनस आई सी। अब वी सी पूरा यहाँ तक का वी सी था, उसमें से क्या निकाल दिया उसने, आई सी वाला पॉइंट निकाल दिया, प्लस टी वी को ऐड कर दिया, तो इसका मतलब आपके पास क्या बच गया, यहाँ बच गया कौन सा, ई सी बच गया, क्योंकि ये मिक्स है इसमें, ये इस पैराग्राफ से, तो इसका मतलब आपके पास ये आ जाता है। तो यहाँ पर आपको मालूम है अब आपके पास क्या बच गया, थर्ड बच गया। अब आप मैच करवा लो यहाँ पर क्या कि यहाँ फर्स्ट किस में आ रहा है, फिर फोर्थ किस में आ रहा है, फिर फर्स्ट किस में आ रहा है, फिर सेकंड किस में आ रहा है, इसका मतलब यहाँ आपके पास आंसर चला जाता है। और इसी से आप करके देखना, बहुत ईजी है, सिस्टमेटिक है। इस ग्राफ को बना लेना अगर इस टाइप का प्रश्न आता है, और इससे आने के चांस हंड्रेड परसेंट है, इसलिए इसको इस तरीके से याद रखना। फिर देखो नेक्स्ट, इसमें पूछा गया ये हार्ट से है the specialised cardiac muscles, यहाँ पर cardiac muscular called A is the distribute to the heart, A pinch to the this tissue is the present in the B corner and C called D. अब देखो आपको अच्छी तरह मालूम है कि हृदय के विशेष प्रकार के जो पेशी न्यास होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो आपको अच्छी तरह मालूम है बेटा कि स्पेशली ये क्या कहलाता है, नोडल। यहाँ से आ गया, जैसे मान लो मैं यहीं भर देता हूँ तो ये नोडल टिश्यू के रूप में जान लिया गया। चलो ठीक है। फिर कह रहा है वो प्रेजेंट है, उससे किस पॉइंट पे है, तो ये देखो कौन से राइट यहाँ पर आ रहा है कौन सा, कि ये राइट साइड के कॉर्नर पे है, तो ये एनसीईआरटी की लाइन है राइट अपर पार्ट पे। फिर उसके बाद में क्या है, कहाँ पर, स्पेशली राइट एट्रियम में होता है, ये राइट एट्रियम वाले पार्ट पे यहाँ से देखने को मिल गया, ये अपर पार्ट है यहाँ से। फिर उसके बाद में अगला इस पार्ट को बोलते क्या है, तो बेटा ये पूरा का पूरा क्या कहलाया, एस ए नोड। मतलब ऐसे प्रश्नों को यहीं पर ही फिल कर लें जैसे कि बहुत इजी सा लगे और इसमें घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइनें हैं। अब देखो इसमें क्या हुआ, फर्स्ट आपने देखा बेटा यहाँ आप नोड्यूलर टिश्यू देखते हैं, राइट पार्ट देखते हैं, उसके बाद में राइट एट्रियम और एस ए नोड, और ये आपको यही नजर आ रहा है कि यहाँ है, ये राइट अपर पार्ट है, क्योंकि देखो ये लेफ्ट लोअर, ये राइट लोअर और ये राइट लोअर, तो बचा ही तुम्हारे पास एक था, ज़्यादा जानकारी लेने की जरूरत ही नहीं थी बेटा, आंसर इसमें थर्ड चला जाता है। फिर उसके बाद में आप देखते हैं नेक्स्ट, अब देखो यहाँ से क्या होता है, मैच करवाना था। अब देखो ऐसे प्रश्न आए ना तो उसमें एक और दो देख के ही आंसर कर लेना चाहिए, इतना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अब देखो कार्डिक साइकिल आया, अब कार्डिक साइकिल 0.8, इसका मतलब यहाँ आपके पास 0.8 की स्टेप आई तो इसका मतलब थर्ड आंसर आ चुका, तो इसका मतलब ए में आपके पास थर्ड आ रहा है। चलो ठीक है, अपन ने अब प्लाज्मा है तो प्लाज्मा कितना 55%, ये 5 आ रहा है। पहले देख लो इसमें किसी में है क्या ऐसा, तो इसका मतलब फर्स्ट में थर्ड और सेकंड में 5, इसी में ही है, इसका मतलब ये आंसर चला जाता है। टाइम को बचाना भी जरूरी होता है। नेक्स्ट देखो, अब यहाँ से अगला कह रहा है कि ये जो ईसीजी का डायग्राम दिया हुआ है इसमें पूछा गया कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ सही व्याख्या कर रहा है या क्या बता रहा है। तो देखो यहाँ आपको मालूम है ये पूरा का पूरा एक क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स होता है और क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है वो वन कंप्लीट पल्स को शो करता है। तो यहाँ से एक क्यूआरएस एक संपूर्ण एक स्पंदन को शो कर देता है। अब आप देखेंगे पी तथा आर के रूप में यहाँ डायस्टोलिक सिस्टोलिक रक्तदाब, तो इसका मतलब रॉन्ग हो गया। शीर्ष पी बाया अलिंद में संकुचित दोनों में होता है बेटा। टी है वो एक तरह से पूरे कार्डिक पार्ट, इसका मतलब आपके पास थर्ड आंसर चला जाता है कि ये वाला पार्ट इससे है। नेक्स्ट देखो बेटा, उसके बाद देखो यहाँ से अब देखो वो कह रहा है if fall in the GFR in active A which release to B and A B अब B effect with the following action. अब देखो कितना शानदार है, जीएफआर में गिरावट होगी, निश्चित है, आपको अच्छी तरह मालूम है बेटा कि ये जेजी सेल से रिलेटेड है। चलो ठीक है, जेजी सेल से, सब में ही जेजी सेल से, इसका मतलब यहाँ तक तो है। दूसरा क्या कह रहा है, यहाँ से रिलीज करता है तो रेनिन आपको मालूम है, और वो भी सिंगल एन वाला। कई बार क्या है ये डबल एन वाला दे देता है, बच्चा समझता नहीं है, और डबल एन आने से डाइजेस्टिव सिस्टम में चला जाता है, इसलिए ध्यान रखना बेटा यहाँ से। अब देखो ये इसमें आ रहा है, फिर उसके बाद में ये बी क्या करता है, तो आपको मालूम है ये रेनिन होता है वो एंजियोटेंसिन को एक्टिवेट करता है, तो यहाँ से इसका मतलब सेकेंड आंसर बिल्कुल सीधा जा रहा है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से आपसे पूछा गया, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखो यहाँ से आपको पहचानना है कि ये क्या चीज़ है। आप अच्छी तरह जानते हो कि नेफ्रॉन में अपन ने जो स्ट्रक्चर लिया था उसमें आपने देखा फर्स्ट में पीसीटी जो होती है, वो पीसीटी में देखा कुछ सेक्रेशन होता है, कुछ उसमें क्या होता है, कुछ एब्जॉर्ब होता है। अब ये आपको मालूम है न्यूट्रिएंट का नाम आ गया है, पोटेशियम आ गया है, या ये पार्ट आ रहे हैं, तो इसका मतलब एब्जॉर्ब, और यहाँ से सेक्रेट करता है। अब पीएच होता है उसको बैलेंस करने के लिए है, और आयनिक बैलेंस करने के लिए यहाँ पर कौन है, अमोनिया होती है। अब अच्छी तरह मालूम चल गया कि वास्तव में ये क्या है, एक तरह से आइसोटोनिक स्टेप है और पीसीटी है। अब आइसोटोनिक और पीसीटी आपको मालूम है सेकंड ऑप्शन में आ रहा है, इसका मतलब ये आंसर चला जाता है। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट आपने देखा बेटा, ये भी बहुत ही अच्छा है। अब देखो इसमें क्या पूछा गया कि यहाँ जो सैडल जॉइंट होता है वो बॉडी में कहाँ प्रेजेंट है, उसका एग्जाम्पल बताना है। आप जानते हैं कि जैसे सैडल जॉइंट में है तो निश्चित है, जैसे फॉर एग्जांपल याद करने के लिए बताता हूँ, जैसे मान लो किसी के नोज सी आ रही हो तो यहाँ से आपने देखा इस वाले पार्ट से वो साफ कर रहा है, यहाँ से नहीं यहाँ से, इसका मतलब ये वाला पार्ट याद रखना है कि वहाँ पर जो ये पार्ट होता है थंब का, तो यहाँ कॉर्पस वाला पार्ट है और यही है सैडल, ऐसे याद रख लें या फिर सैडल मतलब एंकल जॉइंट में याद रख लें, और याद रखने के लिए टिक्स ही काम आएगी बेटा। तो यहाँ पर देखो यहाँ से ये वाला पार्ट हुआ, तो इसका मतलब हमारे जो जॉइंट है सैडल जॉइंट वो कहाँ है। अब देखो यहाँ से फर्स्ट, यहाँ नाम ही एक जगह ही है, कार्पल एंड मेटाकार्पल, इसका मतलब ये थंब वाला पार्ट आता है। तो यहाँ पर joint of the carpal and metacarpal संधि में जो होता है वो वाला पार्ट होता है, ये वाला पार्ट यहाँ पर इसमें एग्जाम्पल चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट, बहुत सही है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट भी है। उसके बाद में आपने देखा ये बोन से लिया गया, ये पूछ रहा है अपनी जो स्कल होता है उसमें कौन कौन सी बोन होती है। आप बच्चा अच्छे से जानते हैं, देखो यहाँ पर ये वाला पार्ट है जैसे, फिर ये फेशियल पार्ट आ गया, फिर ये और ईयर ओसिकल आ गया और हाइलोइड आ गया। अब आपको मालूम है, जैसे मान लो अपन यहाँ स्कल वाली बात करें तो इसको याद रखने के लिए क्या करना है, जैसे मैं कहूँ पीटी स्क्वायर फोसी। अब देखो यहाँ पर क्या हुआ, आप जानते हैं कि पेराइटल दो है, यहाँ टेम्पोरल दो है, तो पीटी स्क्वायर लगा दिया। और फॉसी में क्या हो गया, यहाँ फ्रंटल, ऑसिपिटल, फिर स्पेनॉइड और इथेमॉइड। ये बिल्कुल एक सिस्टमेटिक मैनर से जाना जा रहा है और इस ट्रिक से ही याद रखना जिससे कि याद रहे। इसका मतलब आपको मालूम है कितने हो गए, चार ये हो गए, चार ये हो गए, तो मतलब आठ की स्टेप आपके पास मिलती है। फिर उसके बाद में पहला कौन सा आया, देखो यहां से ये वाला पार्ट, इसका मतलब नंबर ऑफ the bone किसमें, क्रेनियल बोन, तो यहां पर क्या हो गया आठ, आठ कौन सी है, पीटी स्क्वायर फोसी, याद रखना ट्रिक से। फिर आ रहा है यहां से फेशियल। अब फेशियल देखो यहां एक ट्रिक है जिसको याद रखना, जैसे मान लो मैं यूं कहूं माई जूलॉजी मोस्ट लवली और फिजिक्स केमिस्ट्री वेरी नर्वस। अब इससे मालूम चल जाएगा क्योंकि ये प्रश्न तो सीधे जा रहा है, लेकिन देखो मोस्ट और वेरी हम एक बार बोलते हैं, वेरी मोस्ट, इसका मतलब एक एक बोन तो ये है और बाकी ये क्या है, दो ये, दो ये, दो ये, दो ये, दो ये, दो ये। अब देखो मैक्सिला हो गया, जाइमोटिक हो गया, यहाँ पर मैंडिबुलर एक होता है, फिर लैक्रिमल दो हो गया, फिर यहाँ से पैलेटाइल वाला दो हो गया, फिर कौन की इंफीरियर कौन की के रूप में वॉमर एक हो गया और नोजल दो हो गए। इसका मतलब अपने को मालूम चल गया कि दो और दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस और दो बारह, बारह के बाद में यहाँ पर कितना हो गया, जब ट्वेल्व के बाद थर्टीन एंड फोर्टीन। इसका मतलब ये तो आपसे पूछा जा सकता है दूसरे तरीके से NEET में, तो आपको मालूम होना चाहिए, ये ट्रिक्स याद रखना बेटा, my zoology most lovely physics chemistry very nervous. और मैं ही नहीं कह रहा हूँ कोई सब्जेक्ट से रिलेटेड, लेकिन ट्रिक है याद करने का जिससे जल्दी याद हो जाएगा। और उससे पता है क्या पूछेगा, फेशियल बोन में कितनी पेयर्ड होती है, कितनी अनपेयर्ड होती है, कौन सी पेयर्ड होती है, कौन सी अनपेयर्ड होती है, तो इससे मालूम चल रहा है। तो ये लाइन याद रखना बेटा। अब देखो यहाँ से कितनी होगी अपने पास, एट होगी, फिर यहाँ फेशियल में कितनी आ गई फोर्टीन, फिर उसके बाद में हाइलोइड ये एक होती है, उसके बाद में मिस, यहाँ पर आपको मालूम है कान में, देखो इसको याद रखना मिस। अब मिस में आपको मालूम है मेलियस, इनकस और स्टेपिस, हैज, यहाँ ये आकार है जैसे हथौड़े का आकार के एनविल और स्ट्रिप, और I Q high, ये भी ट्रिक है। तो देखो ये आर्टिकुलेट बोन का मॉडिफिकेशन है, ये क्वाड्रेट का है और ये हाइलोमेंडिबुलर का है। इसका मतलब मिस हैज I Q high, इससे आंसर चला जाएगा। बेटा दूसरे तरीके से आ जाए तो मालूम होना चाहिए। मैं डायरेक्ट भी बता सकता था कि इसमें आठ आएंगे, चौदह आएंगे, एक आएगा, तीन आएगा, तीन आंसर है, लेकिन इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न और बनते हैं तो वो भी अपने को मालूम होने चाहिए। भाई सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है, बच्चे को और चीज भी बता दी जाए कि ये इस टाइप से बन सकता है। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आपने देखा बहुत ही सही सिस्टमेटिक में रहे। आप देखो क्या कर रहे हैं यहाँ, the part of the brain which the centre of thirst and thermoregulation in locate. मस्तिष्क का वह भाग जहां भूख, प्यास और ताप नियमन करता है। आपको मालूम है NEET में कई बार आया है थर्मोरेगुलेटर में हाइपोथैलेमस से, लेकिन एनसीईआरटी की लाइनें हैं, आप जानते हैं अच्छी तरह, यहाँ हाइपोथैलेमस होता है। अब आपको मालूम चल गया इसमें आंसर चला गया। लेकिन लिम्बिक सिस्टम अगर मान लो तो ये तो क्या है, एक सेक्सुअल बिहेवियर है, इमोशनल ब्रेन के नाम से जाना जाता है, ये मोटिवेशन के लिए। इसके अलावा आपने देखा होगा कि ध्यान रखना लिम्बिक सिस्टम जब एमेगडेला हिप्पोकैम्पल पार्ट जो शॉर्ट टर्म मेमोरी को लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट करता है, इसके अलावा आपको मालूम है जब हम हाइपोथैलेमस के साथ जोड़ देते हैं तो ये बहुत से काम करने लग जाता है, मोटिवेट करने लग जाता है। उसके अलावा ये सेक्सुअल बिहेवियर करता है। इसके अलावा ध्यान रखना जहां आपकी एनसीईआरटी में जो सेंस ऑर्गन दे रखे हैं, जहां नोज दे रखा है, उसके लास्ट पैराग्राफ में लास्ट लाइन और लिखी हुई है लिम्बिक सिस्टम इसमें यूज होता है, तो ऑल्फैक्शन में भी लिम्बिक सिस्टम काम करता है, इंपॉर्टेंट है, ये भी आप ध्यान रखना। लेकिन इसका आंसर आपको मालूम चल गया है हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट देखो बेटा, अब यहां आ रहा है कि part of retina having no photoreceptor form. अब आप जानते हैं बेटा ब्लाइंड स्पॉट होता है, वो आंसर जाना है, इसमें ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी, इसलिए आंसर दो चला जाएगा। नेक्स्ट देखो, फिर यहां से आया ये वाला पार्ट जिसको अपन ने कहा, देखो ये भी इंपॉर्टेंट है, association area the cerebral cortex is. अब आप ये भी एनसीईआरटी की लाइन है, देखो सेंसरी एरिया बिल्कुल नहीं होता है, मोटर एरिया नहीं होता है, मिक्स तो होना ही नहीं है, तो बच्चा कौन, नाइदर मोटर नॉर सेंस, मतलब साफ तौर पर हम कह सकते हैं न तो चालक है और न ही संवेदी। बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए, ध्यान रखना। इसमें आपके पास क्या गया, फोर्थ आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके पास आया कि इनमें से कौन सी संरचना ऐसी है जो कि वेस्टिबुलर पार्ट में समझी जाती है, मतलब consider about the following structure, semi circular canal है, सेक्युलस, यूट्रिकुलस, फिर cortical organ, resonance membrane and crista of ampullaris. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि जब हम इसमें डिवाइडेशन करते हैं, देखो आपके पास मालूम है ये पूछा गया वेस्टिबुलर एपरेटर। अब वेस्टिबुलर एपरेटर को दो भागों बांटा, सेमी सर्कुलर कैनाल प्लस दूसरा कौन सा, ऑटोलिथ में बांट दिया अपन ने। अब ऑटोलिथ में क्या आता है, सेक्युलस व यूट्रिकुलस आता है, और इसमें क्या आता है आपको मालूम है एम्पुलरी क्रिस्टा के रूप में क्रिस्टा एम्पुलरिस पार्ट आता है। अब आपको मालूम है ये सीडी और ये एमएस में काम करता है। अब इसमें तो क्या होता है, मैक्यूला प्रेजेंट होता है तो स्टेटिक में या फिर लीनियर एसिलेशन में काम करता है, और ये करता है डायमिक, जैसे डांस वगैरह है उनमें बैलेंस बनाने का काम करता है। क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हो कि हियरिंग से ज़्यादा ईयर का काम होता है बैलेंस, और बैलेंस में कौन काम करता है, यही पार्ट करता है वेस्टिबुलर अपरेटर, वेरी मोस्ट है, याद रखना। तो कौन कौन से पार्ट आ गए, सेमी सर्कुलर आ गया, प्लस सेक्युलस यूट्रिकुलस आ गया, उसके बाद में क्रिस्टा, तो इसका मतलब ए बी और ई, तो ए बी और ई मतलब आपके पास ए आ गया, बी आ गया और ई आ गया, इसका मतलब आंसर क्या चला गया, फोर्थ, वेरी मोस्ट है, ध्यान रखना बेटा। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आपके पास आया, ये कह रहा है यहां से निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, मतलब फॉल्स आपसे बताना है यहाँ। अब देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है steroid hormone act the pass through the cell membrane and affect the gene transcription. बिल्कुल स्टेरॉइड है तो निश्चित है वो सेल मेम्ब्रेन को पास करता हुआ आगे बढ़ रहा है। अब देखो दूसरा क्या कह रहा है, एडिनल, आपको मालूम है एपिनेफ्रिन जो होता है वो एक एमिनो एसिड नेचर का होता है, और वो कह रहा है मेम्ब्रेन को receptor stimulate production the primary messenger. Messenger तो खुद ही है यार, सेकेंडरी मैसेंजर की बात होती तो देखते हैं अपन, प्राइमरी मैसेंजर है, प्राइमरी तो खुद हार्मोन है, इसका मतलब ये तो रॉन्ग हो ही चुका है बेटा। फिर कह रहा है the anterior pituitary release the several hormone which act on the other endocrine gland, बिल्कुल सही बात है, ये भी सही हुआ है और ये भी सही हुआ है, लेकिन ये गलत हुआ है। अब देखो insulin is produced in the islet of Langerhans liver, इसका मतलब ये गलत हो गया, पैंक्रियाटिक पार्ट होना चाहिए, तो बी और डी यहाँ आंसर चला जाता है। बहुत ईजी है, इसमें कोई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं थी। हाँ बिल्कुल एक सही सिस्टमेटिक से आप कंसंट्रेट होके किसी भी प्रश्न को आप अच्छी तरह पढ़ेंगे तो निश्चित गलत होना ही नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से आपने देखा बेटा, यहाँ से ये एंडोक्राइन सिस्टम से है, अब इसको मैच करवाना है ए और बी और सी, मतलब यहाँ column A first second third दिया हुआ है। अब देखो थायरोक्सिन है, अब इसका रिलेशन किससे होता है, यहाँ से रेगुलेशन से होता है, तो इसका मतलब यहाँ आपके पास क्या आ गया, फर्स्ट में बी आ गया। फिर उसके बाद में ये करती कहाँ से, तो आपको मालूम है यहाँ पर थायराइड का रिलेशन होगा, तो इसका मतलब क्यू, तो फर्स्ट में बी और क्यू। अब मेलेटोनिन है तो इसका मतलब ए और उसके बाद में यहाँ पर पी आ गया। अब पहले देख लेते हैं अगर ऐसा आ रहा है तो क्यों आगे जाए अपन, तो देखो फर्स्ट में क्या आ रहा है, यहाँ से फर्स्ट में आपके पास बी और क्यू जा रहा है, तो इसका मतलब बी और क्यू इसमें जा रहा है, फिर इसमें जा रहा है ए और पी, लेकिन यहाँ पर भी जा रहा है बी, तो इसका मतलब सी देखना पड़ेगा अपने को। फिर एडीएच, एडीएच का मतलब यहाँ से बूस्टर ऑफ वाटर एब्जॉर्बेशन, बिल्कुल सही बात है, और हाइपोथैलेमस, तो इसका मतलब सी और आर जा रहा है यहाँ, सी और आर। अब देखो सी और आर किसमें है, इस वाले में है, इसमें डी और आर आ गया, इसका मतलब ए वाला आंसर चला जाता है, मतलब इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, बिल्कुल सिस्टमेटिक मैनर से आप आराम से कर सकते हो, ये भी बिल्कुल मालूम चल रहा है। और आगे टाइम वेस्ट नहीं करना है, जब वहाँ से मालूम चल रहा है कि आगे चांस ही नहीं है तो उसको फिर क्यों टाइम वेस्ट किया जाए, फर्स्ट से मालूम चल रहा है तो आंसर निकाल दिया जाता है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से अब देखो यहाँ से ये दिया गया है कि करेक्ट मैच करना है, और इससे एक डिजीज प्लस से हार्मोनल और ग्लैंड के रूप में एफिशिएंसी या एक्सेस। अब देखो Addison disease excess adrenal cortex, ये तो वैसे ही गलत हो गया है यहाँ से। फिर यहाँ से कह रहा है ग्रेवेल्स एक्सिस थायराइड, बिल्कुल आपको मालूम है एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, इससे आंसर निकल जाता है। देखो यहाँ अधिकता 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 किया हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर इसका रिलेशन तो हो ही नहीं सकता, आपको मालूम चल गया। इसका रिलेशन इससे नहीं हो सकता, मालूम चल गया। इसका रिलेशन कमी से तो वैसे नहीं हो सकता। तो आपके पास बच्चा कौन सा, ग्रेव्स डिजीज होती है, जैसे मान लो यह जो आंखें होती है उनके साइड में जो आईबॉल वाला पार्ट होता है वहाँ म्यूकस जम जाता है और आंखें बाहर डरावनी सी वहाँ से स्टेप आती है, तो वो इसके कारण ही है, तो इसमें सेकेंड आंसर चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट, अब देखो यहाँ से वेरी मोस्ट है, ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम से लिया गया, तो आपको मालूम है यहाँ पर किस प्रकार से हम रोक सकते हैं, तो डायफ्राम, सर्विक्स और वॉल। यहाँ पर डायफ्राम या फिर सर्वाइकल कैप जो आता है, उसके अलावा वॉल्ट्स आते हैं, उनका सही लिए कौन सा पॉइंट इसमें करेक्ट है। अब करेक्ट दिया है तो इसका मतलब पहले अंडरलाइन कर दिया अपन ने इसको। अब देखो पहला कह रहा है barrier method of the contracept, इसका मतलब गर्भ निरोधक की अवरोधता कर रहा है। दूसरा कह रहा है कवर द सर्विक्स, बिल्कुल सही बात है। तीसरा कर रहा है don't protect the user from the यहाँ पर कॉन्ट्रास्टिंग एसटीडी, बिल्कुल ये अगर कोई उपयोग करता है उसे एसटीडी से सुरक्षित नहीं रखता है, इसका मतलब ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, इसको वापस से यूज किया जा सकता है, ये रीयूजेबल होता है, इसका मतलब सारे ही सही हैं, और इसका मतलब A B C and D, यहाँ से आंसर फोर चला जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ से पूछा गया बेटा कि ये जो डायग्राम दिया गया है इसमें आपको यहाँ से इवेंट्स भर के सिस्टम से बनाना है। अब देखो आपको मालूम है बेटा कि जैसे अपने को मालूम है ए पूछा गया, अब ए है तो आपको मालूम है यहाँ ये मेंस के स्ट्रक्चर के रूप में है, बी है तो निश्चित है बेटा प्रोजेस्ट्रॉन है, ये आपको याद होगा और याद होना भी चाहिए। और फिर यहाँ पर ये आ रहा है तो यहाँ से एस्ट्रोजन आ रहा है, और फिर डी तो यहाँ ओव्यूलेशन हो चुका है। अब देखो यहाँ ऐसा मैच करवा देते हैं कौन सा है। देखो फर्स्ट में यहाँ मेंस आ रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन है, एस्ट्रोजन है, ओव्यूलेशन है, फर्स्ट ही मिल गया, ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से पूछा गया बेटा, यहाँ पर हमारे ओव्यूलेशन से वाले से है, ओरिजिन ऑफ लाइफ से कौन सा कब आया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो invertebrates were formed and active by the five M Y A, बिल्कुल सॉरी एनसीईआरटी में है, बिल्कुल सही बात है। फिर कह रहा है यहाँ जोलेस जो होती है वो करीब 350 में, बिल्कुल ये भी सही बात है बेटा। फिर कह रहा है जबड़े विहीन वाली, फिर उसके बाद में कह रहा है जॉ फेस और लाइक, ये गलत हो गया, एनसीईआरटी में देखना आप बेटा, वहाँ 350 मिलेगा, इसका मतलब इसने इनकरेक्ट ही तो पूछा है, तो इसका मतलब आपका तीसरा आंसर चला जाता है। ये वाला सी वीड्स वाला 320 है, बिल्कुल सही है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ पर होमोलोगस और एनालोगस, अब यहाँ पहले क्या कर दिया, एनालोगस, इसका मतलब यहाँ पर आपको मालूम है, और यहाँ होमोलोगस, यहाँ ओरिजिन सेम है और यहाँ पर ओरिजिन डिफरेंट है, फंक्शन सेम है। अब देखो यहाँ पर पटेटो और स्वीट पटेटो, इसका मतलब यहाँ ये एनालोगस हुआ। फिर eyes of octopus and bird, दोनों का देखने का काम करती है लेकिन ओरिजिन डिफरेंट है, तो इसका मतलब इसमें भी फर्स्ट हुआ एनालोगस। तो एनालोगस किसमें आ रहा है, फर्स्ट और सेकंड। अब इसमें देखो फर्स्ट और सेकंड एनालोगस में थर्ड, ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। हार्ट ऑफ वर्टिब्रेट्स बिल्कुल आपको मालूम है, ये होमोलोगस हो गया है। दूसरा फोर लिम्स वेल, ये अब ये होमोलोगस है। फिर उसके बाद में यहाँ thorn of bougainvillea and tendril of cucurbita, ये एनसीईआरटी में डायग्राम में समझा रखा है, इसका मतलब थर्ड आंसर चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ आपके सामने फिर आया, यहाँ से ये जेनेटिक्स से है। आप देखो बेटा, अब जैसे मान लो ये है, आपको मालूम है एफ वन का उसके रिसेसिव पेरेंट्स के साथ क्रॉस करवाया जा रहा है, तो इसका मतलब ये टेस्ट क्रॉस है। तो यहाँ पर आपको मालूम है टेस्ट क्रॉस की कंडीशन आपके पास यहाँ पर वन रेशो वन मिल रही है। फिर ये वाला पार्ट है बी, तो इसका मतलब यहाँ पर ये डायब्रिड क्रॉस हो गया, इसका रेशो क्या आ गया आपके पास, ये वाला मिल जाता है। तो इसका मतलब nine ratio three ratio three ratio one. फिर यहाँ पर है तो ये मोनो हाइब्रिड की कंडीशन है, तो यहाँ पर क्या हो गया थ्री रेशो वन, तो इसका मतलब फर्स्ट आ गया। तो यहाँ पर सेकंड थर्ड फर्स्ट, और ये वाला पार्ट है तो ये वापस से आपको मालूम है टेस्ट क्रॉस की स्टेप शो करता है। तो देखो सेकंड थर्ड, फिर उसके बाद में first and fourth, second third, फिर देखो सेकंड आया, फिर यहाँ थर्ड आया, फिर उसके बाद फोर्थ फर्स्ट आया, तो सेकंड, फिर यहाँ से फर्स्ट और फोर्थ। आप समझ गए होंगे कि बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं है बेटा। तो इसका मतलब आंसर आपके पास कौन सा आ जाता है, फर्स्ट सेकंड, फिर उसके बाद थर्ड, फिर यहाँ फर्स्ट आया, फिर उसके बाद में आपके पास वापस से ये टेस्ट क्रॉस आ जाता है, तो फोर्थ आ जाता है। और वैसे आप देखो यहाँ पर आपको मालूम चल रहा है कि इसमें फोर्थ आ रहा है, तो निश्चित है आप दो आंसर चूज करो, ये तो दोनों गलत पहले ही कर दो। फिर उसके बाद में टेस्ट क्रॉस का देख लो एक बार कि यहाँ फर्स्ट में आपके पास देखो ये आ रहा है सेकंड, तो देखो फर्स्ट में सेकंड आपके पास कहाँ आ रहा है, देखो फर्स्ट में सेकंड आप देखोगे फर्स्ट में यहाँ फोर्थ आ रहा है, तो इसको मतलब यहाँ सेकंड आ रहा है, यहाँ सेकंड आ रहा है, तो इसका मतलब आपको ये वाला तो वैसे भी मालूम है, ये देखना था, तो ये तो है नहीं, तो इसका मतलब आपके पास आंसर चला जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट देखो, ये स्पेशली आपने देखा कि जो ड्रोसोफिला होता है उसके लिंकेज वाले पार्ट से उठाया हुआ है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि मार्गन ने सेवरल डायब्रिड क्रॉस करवाया था ड्रोसोफिला पे, और वहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चेक करना है आपको कि कौन सा पार्ट है। अब देखो, gene of white eyes and yellow eyes were not tightly linked. बेटा पहला ही गलत हो गया है, क्योंकि आप जानते हो क्रॉस फर्स्ट जो एनसीईआरटी में दे रखा है वहां पर आप जानते हैं वाई और डब्ल्यू ये दोनों बिल्कुल पास पास में है, और यहाँ 98 पॉइंट आपको मालूम होगा यहाँ 7 ये पेरेंटल करेक्टर होते हैं, तभी हैं जब ये टाइटली यहाँ पर क्या है लिंक्ड है। ये कह रहा है नॉट, और यहाँ पूछा क्या गया है गलत, तो इसका मतलब फर्स्ट ही चला गया, टाइम वेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है।
नेक्स्ट देखो, अब देखो यहाँ पर दूसरा, और इसी में अगर मान लो अगर वो लिंकेज स्टेप होती तो 1.3, तो यहाँ पर 98.7 हो गया तो 1.3, तो इसका मतलब ये तो सही हो गया। फिर ये है यहाँ पर आ रहा है thirty point thirty seven point two, तो वो वहाँ पर, वहाँ पर कितना आया, 62.8 आ रहा है। वाई और जो जीन है वो देखो यहाँ से बिल्कुल पास पास में है और ये थोड़े दूर होते हैं, तो इसका मतलब इसमें अधिक होता है, तो इसका मतलब ये भी सही है। तो यहाँ आपने देखा फर्स्ट ही चला गया, तो आप ध्यान रखिए इस टाइप के प्रश्न ही बनेंगे, ज़्यादा इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से आपके पास आता है बेटा कि read the given statement carefully. अब ये भी आपको सही पढ़ना है, और फिर क्या पूछा है कि कितने इसमें सही है। अब देखो फर्स्ट आपसे कह रहा है innate immunity is the non specific, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है, जो माँ से मिलती है वो नॉन स्पेसिफिक होती है, इसका मतलब किसी पर्टिकुलर डिजीज के लिए नहीं है। Type to defence that is the present in the time of birth, बिल्कुल correct. The malignant malaria is the caused by the Plasmodium falciparum, बिल्कुल करेक्ट। फिर है typhoid fever could confirmed by the Widal test, बिल्कुल विडाल टेस्ट से मालूम चलता है। फिर कह रहा है the saliva in the mouth at the physical barrier, ये गलत हो गया बेटा, ये फिजियोलॉजिकल है, एनसीईआरटी की लाइन है, बिल्कुल आपको मालूम होगा। यहाँ से आपको ये वाला करना, इसका मतलब ये गलत हुआ, तो इसका मतलब फर्स्ट सेकंड और थर्ड इसमें सही हुआ, तो फर्स्ट सेकंड और थर्ड इसमें फर्स्ट ही आंसर चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ आया, इसमें कॉलम फर्स्ट और सेकंड को मैच करना था। देखो बेटा यहाँ आपको मालूम है स्पोरोजोइट होता है, वो बिल्कुल इन्फेक्टेड स्टेज है, तो इसका मतलब फर्स्ट फाइलेरियासिस होता है तो बैक्टीरिया से होता है, तो इसका मतलब यहाँ पर यह वाला थर्ड पॉइंट हो गया। फिर टाइफाइड है तो अभी यहाँ आपने देखा विडोल टेस्ट से है। फिर डेंगू है तो वह एडिस से हो रहा है। तो फर्स्ट थर्ड फोर्थ, तो फर्स्ट कहाँ आया आपके पास, देखो इसको देखने की जरूरत ही नहीं थी, अभी यहाँ पर आपको मालूम है एक में ही है यहाँ फर्स्ट, तो इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है बहुत सही तरीके से। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से आपके सामने आया कि यहाँ जो फिलिंग the blank मैंने कहा था बेटा, वहीं पर ऐसे इस टाइप के प्रश्न आए तो आंसर बाद में देखें, पहले अपने व्यू के आधार पे उसको पहले ही फिल कर लें, जिससे कि बहुत ईजी हो जाए वो। देखो यहाँ क्या है, select the correct option fill up the blanks. देखो स्मोकिंग प्रोड्यूस्ड, अब देखो यहाँ क्या है, smoking produced like CO and the reduce the concentration of, अब किसको करेगी ये, जो यहाँ पर हीमोग्लोबिन है उसको यहाँ से थोड़ा सा या ऑटो के साथ होता है उसको चेंज कर देती है। फिर कहता है यहाँ ये वाला कैनाबिनॉइड्स से receptor are present in the, अब आपको मालूम है यहाँ ब्रेन आंसर चला जाएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम नहीं, वो अलग के लिए है, वहां पर एनसीईआरटी की लाइन है। और मॉर्फिन is a, देखो morphine is the effective, NCERT की लाइन है, ध्यान रखना बेटा। ये कौन सा हुआ यहाँ पर स्पेशली, यहाँ Sedative and pain killer. NCERT की लाइन है, लाइन टू लाइन पेपर बनाया हुआ है, आपको मालूम है। अब मैच करवा लो कौन से में मिल रहा है। अब देखो पहला यहाँ पर सेडेटिव, इसका मतलब नहीं आएगा। फिर यहाँ देखो सीओ, ये आ रहा है बिल्कुल। फिर हीमोग्लोबिन बाउंड बता रहा है, हिम बाउंड ऑक्सीजन, ये बिल्कुल सही है, और ब्रेन। और फिर थर्ड स्टेप पे क्या आ रहा है, ये सेडेटिव होती है, पेन किलर, इसका मतलब आपका आंसर सेकंड ही चला जाता है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आया। अब जैसे मान लो इस टाइप का है, ये आपके एनिमल हस्बेंड्री से लिया गया, तो देखो यहाँ क्या कह रहा है, select the option which the correctly. अब यहाँ क्या कह रहा है, मल्टी ओव्यूलेशन, यहाँ आता एम्ब्रायो ट्रांसफर। अब देखो इसमें फर्स्ट में एम्ब्रायो किसमें है, इसका मतलब फर्स्ट में एम्ब्रायो नहीं है, ए में, यहाँ है एम्ब्रायो ट्रांसफर। फिर उसके बाद में हियर्ट, और फिर डी में वहां से क्या कर रहा है, जाइगोट की स्टेप ले रहा है। अब अपन देखो यहाँ, फिर उसके बाद में क्या कह रहा है, एम्ब्रायो आया, फिर उसके बाद यहाँ सेकंड में हियर्ड आया, फिर डी में कह रहा है ये कि the fertilized zygote at the like, फिर उसके बाद में कह रहा है फोर टू सिक्स, इसका मतलब ये गलत हो चुका। अब आप देखो, आप बी को देखते हैं, यहां से क्या हुआ, फर्स्ट स्टेप लाइक बी में फर्स्ट में क्या होता है, यहां से आपने इंट्रोड्यूस करवाया किसको, एक गाय में एफएसएच को दिया, चलो ठीक है। उसके बाद में एफएसएच देने के बाद में भाई अपन ने दे दिया, फिर वहां से क्या हुआ, फॉलिकुलर मैचुरेशन एंड सुपर यहाँ ओव्यूलेशन हुआ। फिर यहां से वन एग पर साइकिल कितना चला गया, यहां से छह से आठ एग यहां से आ जाते हैं, फिर प्रोड्यूस होते हैं। फिर उसके बाद में भाई ठीक है यहां तक आ गया, फिर उसके बाद यहां आपके पास आया डी में फर्टिलाइज्ड एग फोर टू सिक्स, ये गलत हो गया। फिर उसके बाद में ट्रांसफर सॉर्गेस मदर, तो इसका मतलब आपको मालूम है बेटा फर्स्ट ही जा रहा है, ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। एफ एस एच ये सुपर हो गया, फिर यहाँ सिक्स से एट, ये बिल्कुल सिस्टमेटिक देखना पड़ेगा कि एम्ब्रायो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी है, ये एक तरह से वहाँ पर सुधार भी करती है वहाँ हर्ट के रूप में, लेकिन क्यों टाइम वेस्ट किया जाए जब आपको आंसर ही मालूम चल गया तो। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहाँ से आप देखते हैं ये एक कोटेशन टाइप में है, don't die to, don't die of ignorance, लापरवाही से मत मरो। एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, एड्स वाले में आपने देखा होगा बिल्कुल ऐसा ऐसा लिखा हुआ है, और यहाँ आपने देखा एड्स में फर्स्ट ही ऑप्शन चला जाता है, इसका मतलब यहाँ आपके पास ये फर्स्ट चला गया। अब देखो सेकंड, इसमें से आपको मालूम है सेक्शन बी है जिसमें से आपको 15 दिए हुए हैं, जिसमें से आपको 10 क्वेश्चन यहाँ से करने होते हैं, लेकिन हम सब देखेंगे। लाइक देखो यहाँ से क्या है, which of the following is the incorrect. अब देखो यहाँ क्या कह रहा है इनकरेक्ट। अब आपको मालूम है कि यहाँ पर ये जो फैट बॉडी है वो बिल्कुल इसके इक्वल है। फिर दूसरा कहा नेफ्रोसाइड है वो यूरिकोज, ये भी है फुल कॉकरोच एक्सक्रीशन में कर रहा है। Cockroach have the approx 6000 ommatidia. आपको मालूम है एक में आपको लगभग 2000 मिलते हैं बेटा, दोनों को भी देखें तो 4000 की स्टेप आती है, तो इसका मतलब यही रॉन्ग है। इसका मतलब आंसर आपका कौन सा चला गया, थर्ड चला जाता है। और इसने पूछा क्या है, वैसे भी रॉन्ग पूछा गया है, इनकरेक्ट, तो यह यहाँ से आंसर चला जाता है। नेक्स्ट आपको मालूम चला यहाँ से, अब देखो यहाँ से क्या कर रहा है, match the epithelia of the column A with the there the like suitable location given the column B and select the answer for the giving code. बहुत ही ईजी है बेटा, एनसीईआरटी की लाइन है। देखो सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियल टिश्यू होते हैं। अब यहाँ पर आपको मालूम है, अब इसको कैसे याद रखेंगे, जैसे इसको अपन ने याद किया एनसीईआरटी से, पेज नंबर आपने देखा एनसीईआरटी में 101 पर आप देखेंगे पहले सेकंड पैराग्राफ की आप फर्स्ट लाइन पे ही स्क्वेमस एपिथेलियल टिश्यू है, तो इसको कहेंगे सक्की बीबी असली। अब देखो यहाँ पर ये एनसीईआरटी का आ गया, तो squamous blood vessels and air sac of lung, blood vessels and air sac of lung. देखो ये आ रहा है थर्ड, ये वाला इसमें आ गया आपके पास, इसमें आपके पास थर्ड आंसर आ जाता है। फिर वो आता है सिंपल क्यूबॉइडल, तो आपको मालूम है यहाँ नेफ्रॉन से रिलेटेड होता है और डक्ट ऑफ ट्यूब्यूल्स आता है, तो इसका मतलब डक्ट ऑफ ग्लैंड्स, और यहाँ पर आ रहा है ग्लैंडुलर पार्ट, तो इसका मतलब ये भी आपके पास कौन सा चला गया, यहाँ पर फोर्थ चला जाता है। फिर सिंपल कॉलमनर, तो इसमें एस आर सी के नाम से रेक्टम, कोलन या स्टोमक, तो इसका मतलब ये स्टोमक दे रखा है, इंटेस्टाइन दे रखा है, तो यहाँ से फर्स्ट चला जाता है। फिर कंपाउंड एपिथेलियल जो पार्ट होता है, और कंपाउंड एपिथेलियल पार्ट में आपके पास बचा ही surface of the skin, pharynx, ये वाला चला जाता है, तो सेकंड चला जाता है। अब आप आंसर देखो बेटा, क्या आंसर गया कि देखो फर्स्ट में आपके पास थर्ड गया, फिर उसके बाद में सेकंड में आपके पास फोर्थ गया, फिर उसके बाद में थर्ड में आपके पास फर्स्ट गया, फिर उसके बाद में यहाँ से देखो अपन मैच करते हैं, यहाँ से थर्ड गया, फिर उसके बाद में फोर्थ गया, फिर फर्स्ट गया, फिर यहाँ से सेकंड, इसका मतलब आपका आंसर चला जाता है। और इसकी ट्रिक भी होती है, जैसे आप देखते हैं कि जैसे अपन बात करें, जैसे आप बार बार वीडियो देख के इसको लिख लेना जिससे याद हो जाए। अगर मान लो स्क्वेमस की पूरी एनसीईआरटी से पूछे तो उसमें जैसे मान लो मैंने आपको यहाँ एग्जांपल बुलाया कि स्क्वेमस में पूछा कि सखी बीबी हंसली। ऐसे आप पूरा एनसीईआरटी का लेंगे तो यहाँ आप ये याद कर सकते हैं, वॉमन्स के दिल से प्यारी कार को हेनले की बीबी ने पीपी को बुलाकर एरियल व स्मॉल ब्रश से धो डाला। अब जैसे मान लो पहला वॉमन कैप्सूल आ गया, वॉमन्स के दिल से पैराइटल पार्ट आ गया, तो वो जो ट्रिक बताई हुई है उसमें आप चेक करना, जहाँ जहाँ नाम बोले हुए हैं वहाँ सारे आंसर आ जाएंगे। दूसरा आया क्यूबोइडल। अब इसमें देखो नेफ्रॉन की पत्नी के लीवर में पसीना आया, डॉक्टर टीटी ने टेस्ट किया और उसके ओवेरी से कोरिसीलिया को निकाला। अब देखो यहाँ कोरी मतलब कोरोइड, उधर आ जाएगा सिलेरी बॉडी, उधर आएगा ओवेरी में, बिल्कुल आपको मालूम है ग्लैंड है। उसके बाद टेस्टिज आ गया, टेस्ट से फिर वहाँ थाइमस या जहाँ पर टीटी आ रहा है तो इसका मतलब वो ग्लैंड है, क्योंकि ये आप अब जान चुके हैं कि ग्लैंड के द्वारा ही मालूम चलता है। तो नेफ्रॉन की पत्नी में आ गया पैंक्रियास, ग्लैंड है, पसीना तो इसका मतलब वहाँ पसीने वाले ग्लैंड है। तो ऐसे आप ट्रिक से याद रखेंगे तो पूरा चैप्टर आपका कवर हो जाएगा और इसमें आराम से कर लोगे। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ से आपने देखा ये अकॉर्डिंग टू मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, हेल्थ का डेफिनेशन पूछा गया है अकॉर्डिंग टू मॉडर्न कॉन्सेप्ट। अब ये कह रहा है health is a maintain due to the good balanced by the humour, ऐसा नहीं है, मॉडर्न कॉन्सेप्ट में नहीं है। फिर ये कह रहा है कि यहां से health does not mean absence of disease by the physical, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है। फिर कह रहा है health is complete physical mental and social, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है। Health is increase the work efficiency and longevity, बिल्कुल सही बात है बेटा कि देखो यहाँ पर स्वास्थ्य से केवल रोग की अनुपस्थिति या शारीरिक योग्यता नहीं है, बिल्कुल सही बात है। ये है स्वास्थ्य पूर्ण रूप से शारीरिक, मानसिक और सामाजिक होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और स्वास्थ्य का कार्य क्षमता वृद्धि होनी चाहिए और जीवन में दीर्घायु होना चाहिए। तो इसका मतलब ये तीन पॉइंट ऐसे हैं जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट में आते हैं। तो आंसर गया बी, सी और यहां से डी, इसका मतलब ये आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, यहां से आया, ये आपको मालूम है हमारे ऑस्ट्रेलियन जो मार्सुपियंस, उसका आपने देखा कि किस प्रकार का है। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि ये ओरिजिन सेम हो रहा है और ये डाइवर्ट हो गए हैं यहाँ से, डाइवर्जेंट हो गए हैं यहाँ से। तो डाइवर्जेंट आपको मालूम है ना, जैसे मान लो ओरिजिन सेम हो रहा हो, सबके माई बाप एक है और वो चारों कोने में जाके बस गए यहाँ से, तो इसका डाइवर्ट ही तो ये है, तो डाइवर्जेंट हो गया, एडेप्टिव रेडिएशन की स्टेप हो गई है और ये पहला ही चला गया यहाँ से। और वैसे भी हम कैसे याद रखेंगे हिंदी में, आप देखो चार बच्चे खेल रहे हैं कि माँ बाप के, और वहाँ आके वो शोर मचा रहे हैं और पिता ने कहा हप, तो वहाँ से वो भग जाएंगे, इसका मतलब डाइवर्ट हो जाएंगे। तो अप सारी तो हिंदी के रूप में याद हो गया, और वैसे देखा जाए तो यहाँ पर क्या हो गया, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन के रूप में जान लिया जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से।
आप देखते हैं कि जब यहाँ signal of parturition originate from, प्रसव की क्रिया हेतु संकेतों का आना कहाँ से प्रारंभ होता है, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है टोटल। तो आपको मालूम है बेटा placenta as well as fully developed of foetus, यहां से आंसर फर्स्ट चला जाता है। फिर यहां से नेक्स्ट देखो आप, ये पूछ रहा है जो सोडियम पोटेशियम पंप होते हैं उनका रोल क्या होता है। बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। रेस्टिंग मेम्ब्रेन की कंडीशन आप जानते हो, उसका पूरा मैकेनिज्म जानते हो, आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ माइनस सेवेंटी मिली थ्रेशोल्ड वैल्यू देते हैं, फिर यहाँ से डिपोलराइजेशन, डिपोलराइजेशन, फिर हाइपरपोलराइजेशन की स्टेप आ जाती है, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट यहाँ पर हुआ, और यहाँ से आप मिली सेकेंड लेते हैं। तो आपको मालूम है यहाँ से ये थ्रेशोल्ड वैल्यू आती ही प्लस टेन मिली वोल्ट आता है तो माइनस सिक्सटी या फिफ्टी फाइव, और यहाँ आप देखते हैं तो ये ओवरशूट में प्लस थर्टी फाइव के आसपास, तो यहाँ से ये रिपोलराइज हुआ, ये यहाँ से डिपोलराइज हुआ। अब ये कह रहा है कि इस, अ, सोडियम पोटेशियम पंप की क्या मेन रोल है। ध्यान रखना आयनिक जो कंसंट्रेट पार्ट होता है वो सोडियम पोटेशियम भी काम करता है। एनसीईआरटी की लाइन है, आयनिक बैलेंस के लिए वो तीन सोडियम पार्टिकल को क्या करता है, बाहर फेंकता है और दो पोटेशियम आयन को वो अंदर लेता है। कौन? Sodium potassium pump. तो इसका मतलब वेरी मोस्ट है बेटा, ध्यान रखना। अब इसमें देखते हैं कौन सा है। The maintain proper ionic concentration gradient across the neural membrane, very very most है। और ये पहला ही आंसर आ गया, तंत्रिका कोशिका की झिल्ली के आर पार उचित आयनिक सांद्रता को बनाए रखने के लिए फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। नेक्स्ट देखो, यहां से पूछा गया बेटा, ये डायग्राम दिया हुआ है, आपको मालूम है बेटा, इससे आपको एबीसीडी के आधार पे आंसर निकालना है। अब देखो फर्स्ट है, अब फर्स्ट आपको मालूम है यहां से ये जो पार्ट है जो काम कर रहा है, अब फर्स्ट पार्ट है जो कह रही है पेनियल के रूप में, तो आपको मालूम है यहाँ मेलेटोनिन के रूप में काम हो रहा है। दूसरा कह रहा है सेकंड, अब सेकंड नंबर है यहाँ थायराइड वाला स्ट्रक्चर है तो थायरोमीन, इसका मतलब ये तो बिल्कुल एक तरह से गलत ही हो गया। फिर थर्ड है यहाँ से एपिनेफ्रिन के रूप में, ये फिर गलत हो गया यहाँ से। फिर चौथा है यहाँ से कौन सा, बिल्कुल एड्रिनल ग्लैंड है, तो यहाँ से कॉर्टेक्स वाले पार्ट से एल्डोस्टेरोन के रूप में, ये सही हुआ है। फिर उसके बाद में अगला बंदा कह रहा है कौन सा, फिफ्थ पे, तो फिफ्थ पे आपको मालूम है टेस्टिस are the testosterone है, तो देखो ये सही हुआ, ये सही हुआ, इसका मतलब आपके पास फिफ्थ सही है और फोर्थ सही है और आपके पास फर्स्ट सही है, तो इसका मतलब फर्स्ट है, फिर उसके बाद में यहाँ से फर्स्ट सही है, फिर उसके बाद में फोर्थ सही है और फिफ्थ सही है। तो आंसर आपके पास कौन सा चला गया, फर्स्ट, फोर्थ एंड फिफ्थ। उसके बाद देखो नेक्स्ट, आप देखते हैं ये जेनेटिक्स से है, यहाँ से आपने दिया कॉलम फर्स्ट और सेकंड को मैच करवा के आंसर देना है बेटा। अब देखो आपको मालूम है एबीओ ब्लड ग्रुप, ये मल्टीपल एलील होता है, एन Upon two N plus one से इसका आंसर निकल जाता है। तो आपको मालूम चला N upon two N plus one से, तो यहाँ अपने को मालूम चला कि यहाँ ये वाला पार्ट है, इसका मतलब यहाँ पर फोर्थ का रूप आ जाता है। फिर लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि यहाँ मोनोहाइब्रिड क्रॉस के रूप में इसको अपन जान लेते हैं। फिर लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट एरेंजमेंट्स, ये डाईहाइब्रिड को शो करने वाला पार्ट है। फिर जीन म्यूटेशन में तो बेस पेयर के रूप में आंसर आ जाता है। अब देखो आंसर क्या कह रहा है, फोर्थ, फिर उसके बाद में सेकंड, फिर उसके बाद में फर्स्ट और फिर थर्ड, इसका मतलब ये आंसर चला जाता है। फिर उसके बाद यहाँ से पूछा गया बेटा कि निम्न में से कौन सा प्लाज्मोडियम के जीवन चक्र के दौरान मानव में संक्रमण करता है, मतलब इन्फेक्टिव स्टेज इन होमोसेपियंस, तो यहाँ पर कौन सी है, पहला ही है बेटा स्पोरोजोइट, यहाँ से आंसर चला जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो बनती है, यहाँ पूछा गया है कि select the method breeding which is use to the overcome inbreeding depression, बिल्कुल ये एनसीईआरटी की लाइन है, यहाँ से आंसर चला गया आउट क्रॉस के रूप में। फिर उसके बाद में आप देखते हैं यहाँ से आपने मैच करवाया कि कौन सा ये यहाँ से लिया गया, तो यहाँ से लिया नीजल के ग्रेन्यूल्स, तो आपको मालूम है साइटोप्लाज्म, इसका मतलब इसमें डी चला जाता है। फिर कह रहा है सिनेप्टिक नोब, अब सिनेप्टिक नोब में न्यूरोट्रांसमीटर के रूप में यहाँ ये वाला पार्ट आ गया। फिर नोड ऑफ एनीवेयर, तो इसका मतलब आपके पास ये फर्स्ट की स्टेप आ गई। अब बचा आपके पास एक था सेरिब्रल कॉर्टेक्स के रूप में बी आ गया, तो डी, और फिर कौन सा आया यहाँ पर, यहाँ पर आया आपके पास सी। फिर यहाँ से आप देखो बी आया, पहले डी आया, फिर उसके बाद में सी आया, फिर उसके बाद में आपके पास ए आया और फिर फोर्थ आया। इसका मतलब आपको मालूम है यहाँ पर थर्ड में आपके ए इस एक में ही है और थर्ड में ए, इसका मतलब आपका आंसर कौन सा चला गया, यहाँ पर थर्ड में ए आपके सेकंड चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से इसने कह रहा है कि यहाँ से जो स्टेटमेंट दिए गए हैं या किडनी के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है। अब ये कह रहा है ascending limb of loop of Henle is impermeable electric, बिल्कुल गलत हो गया बेटा। Descending limb Henle loop impermeable water, ये गलत हो गया। फिर डिस्टल ट्यूब होती है वो is the incapable to the absorb, ये गलत हो गया। अब आपसे पूछा गया ही करेक्ट स्टेटमेंट, तो बचा ही है कि आपके पास near 99% the glomerular filtration is the reabsorb by the renal tubules, लगभग 99% ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन जो होता है वो पुनः अवशोषित कर लिया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट देखो यहां से आया, यहां कहा गया which is which is not important for the successful bee keeping. Bee keeping मतलब एपिकल्चर, मतलब यहां पर जानते हो बी कीपिंग मतलब आप समझ गए ना, यहां पर आपको मालूम है कि हनी बी से रिलेटेड होता है, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो देखो बेटा ये बिल्कुल इसके स्वभाव का ज्ञान होना चाहिए, रख रखाव का मालूम होना चाहिए और पकड़ने का सिस्टम और छत्ते का मालूम होना चाहिए।
और यहाँ से keeping bear in the crop field during the non flowering period कभी नहीं हो सकता, इसका मतलब यही स्टेटमेंट इसका गलत हुआ है। फिर नेक्स्ट देखो, यहाँ से आप देखते हैं, ये आपको मालूम है पेडिग्री एनालिसिस से लिया गया है, बहुत ईजी है, आपको अच्छी तरह मालूम है। यहाँ से चार्ट दिया गया है, फिर आपको पहचानना है। अब देखो जनरेशन फर्स्ट में है, सेकंड में है, फिर यहाँ आप देखो थर्ड में है, इसका मतलब निश्चित है ये डोमिनेंट है और डोमिनेंट है। अब उसमें ऑटोसोमल डोमिनेंट की स्टेप आपको दिख रही है, तो इसका मतलब यहाँ पर मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी, ये फर्स्ट ही आंसर चला जाता है। फिर उसके बाद लास्ट देखो, यहाँ से कहा गया कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो कि बिल्कुल एक करेक्ट सीक्वेंस में शो होता है। देखो small intestine protein pepsin amino acid गलत हो गया बेटा, क्योंकि ये तो स्टमक में हो जाएगा, स्टमक में फैट तो ये भी इससे गलत हो गया क्योंकि एसिडिक नेचर है। ड्यूडेनम में ट्राइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड होता तो था, लेकिन यहाँ ट्राइग्लिसराइड इसका मतलब गलत है। स्मॉल इंटेस्टाइन में स्टार्च अल्फा एमाइलेज की प्रेजेंस में डाइसैकेराइड माल्टोज, यही सही है। और आपको लगा होगा बेटा कि अपन ने देखा कि एक भी ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो एनसीईआरटी से बाहर है, बिल्कुल एक सिस्टमेटिक मैनर से बनाया है और बिल्कुल दिमाग को स्थिर रख के कंसंट्रेट करके एक एक चीज़ को पढ़ना चाहिए। और कोई चीज़ नहीं आए तो बार बार उसको देख के और सॉल्यूशन में लाएं, और फिर भी नहीं आ रही है तो प्रॉब्लम काउंटर पे आपको मालूम है CLC का एक ऐसा रूप है जिसमें प्रत्येक बच्चे के लिए सुबह शाम कैंप लगता है। उस कैंप में आके आप आराम से इजीली पूछ लें, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको डाउट है तो आप डाउट काउंटर से आप आके वहाँ से करें। आप अगर मान लो ऑनलाइन पे है तो ऑनलाइन पे आप अपने जो भी कोई भी हो, ज़रूरी नहीं है पेपर सॉल्यूशन से, कोई भी आपके अगर प्रॉब्लम है तो आप वहाँ डायरेक्ट रिसेप्शन पे बात करके आप उनसे नंबर लेके और डायरेक्ट उसका सॉल्यूशन निकालें। और शॉर्ट ट्रिक के लिए आप डायरेक्ट प्रॉब्लम काउंटर पे कांटेक्ट करें और मैं समझता हूँ शायद इसमें कोई दिक्कत नहीं आई होगी और आपने बहुत अच्छा किया होगा और बिल्कुल एनसीईआरटी पेपर है, ठीक है, और बहुत अच्छे से पेपर करो, कोई दिक्कत नहीं है। पहला पेपर था, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है और टेंशन नहीं करनी चाहिए। मस्त रहो और अच्छे से तैयारी करो और सीरियस रहो, जिससे कि पेपर आगे से आगे अच्छे से अच्छा होता रहे। जय CLC, thank you.